Hello friends, myself S K Sharma. आप देख रहे हैं YouTube channel learn to do coding, जिसमें मैं आपको C लैंग्वेज सिखा रहा हूं और आज है प्रोग्राम नंबर 6। बिना कंट्रोल स्टेटमेंट यूज़ किए जो प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं उन्हीं में से एक है प्रोग्राम नंबर 6, जिसका टॉपिक है input basic pay and find gross pay and net pay of an employee. कोई भी एम्प्लॉई हो, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, उसकी सैलरी कैसे कैलकुलेट करेंगे हम, उससे रिलेटेड ये प्रोग्राम है। चलिए इसे सीखते हैं। उससे पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस प्रोग्राम को अच्छी तरह से समझ लेते हैं। क्वेश्चन ये है, write a program to input the basic pay of an employee. किसी भी एम्प्लॉई की कुछ ना कुछ बेसिक पे होती है। And find the gross pay and net pay for the following allowances and deduction. यानी हर एम्प्लॉय के बेसिक पे होने के बाद भी उसकी ग्रॉस पे अलग होती है और नेट पे जो उसे इन हैंड मिलती है वो अलग होती है। लेकिन साथ में उसे कुछ अलाउंसेज वगैरह भी मिलते हैं, कुछ डिडक्शंस भी होती हैं, तो इन्हें समझ लेते हैं। सपोज करो डियरनेस अलाउंस, जिसे हम शॉर्ट में डीए भी कहते हैं, महंगाई भत्ता भी कहते हैं, सपोज करो वो है 17% of basic pay. House rent allowance suppose rupees two thousand twenty fixed है। Provident fund suppose 10% of basic pay है, तो ग्रोस पे उसकी क्या होगी, यानी टोटल सैलरी उसकी कितनी होगी, तो basic pay plus DA plus HRA, तीनों को ऐड करते हैं तो जो वैल्यू आएगी वो उसकी ग्रोस पे होगी। और नेट पे इसका मतलब है कि उसे इन हैंड कितनी मिलेगी सैलरी, तो ग्रोस पे में से पीएफ माइनस कर दें, पीएफ का मतलब है प्रोविडेंट फंड, तो उसे माइनस करके जो वैल्यू आएगी वो होगी नेट पे, जो उसे इन हैंड मिलती है। तो चलिए प्रोग्राम शुरू कर लेते हैं। ये इसका प्रोग्राम है। प्रोग्राम को टर्बो सी में समझ लेते हैं। अब मैं टर्बो सी पर जा रहा हूँ, वहाँ पर मैंने प्रोग्राम पहले से कॉपी पेस्ट किया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैंने लॉन्ग टाइप के कुछ वेरिएबल लिए हैं। मैंने इंट की जगह लॉन्ग इसलिए लिया है क्योंकि इंट की रेंज 32,767 होती है और हो सकता है किसी की सैलरी इससे भी ऊपर की रेंज में हो, तो इसलिए मैंने लॉन्ग डेटा टाइप लिया है। इसे 4 बाइट मिलती हैं, तो लगभग 10 डिजिट तक का नंबर इसमें ईजिली आ सकता है। यहाँ मैंने कुछ वेरिएबल्स लिए हैं और सभी के सभी वेरिएबल मैंने कैपिटल लेटर में लिए हैं। तो याद कीजिए मैंने आपको identifier के रूल्स बताए थे, जिसमें मैंने बताया था कि कैपिटल या स्मॉल किसी भी कैपिटल लेटर या स्मॉल लेटर में आप कैसे भी ले सकते हैं वेरिएबल्स। अगर identifier के बारे में डिटेल में जानना है तो उसका लिंक मैं यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप उस लिंक को टच करके उस वीडियो को देखकर identifier के बारे में जान सकते हैं। फिलहाल मैंने जो यहाँ पर कैपिटल लेटर्स में वेरिएबल लिए हैं उन्हें मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। बीपी बेसिक पे के लिए है, DA DNS allowance, HRA house rent allowance, PF provident fund, GP gross pay, NP net pay. तो ये वेरिएबल्स हैं। तो सबसे पहले इनपुट सेक्शन आ जाता है। printf फंक्शन में मैंने एक मैसेज प्रॉम्प्ट कर दिया, enter the basic pay of an employee.
एंड बीपी वेरिएबल को यहाँ पर इनपुट कर लिया। क्योंकि लॉन्ग डेटा टाइप है इसलिए फॉर्मेट स्पेसिफायर यहाँ परसेंट एल डी आएगा। तो ये केवल एक ही वेरिएबल इनपुट करना था, वो हमने कर लिया। अब यहाँ डी ए कैलकुलेट कर लेते हैं। क्वेश्चन में था कि basic pay का 17% होता है, तो basic pay multiply 17 divide 100। यहाँ नोट करो कि basic pay पूरा नहीं लिखना है, आपको वेरिएबल नेम यूज़ करना है। वेरिएबल नेम बीपी है तो बीपी ही लेंगे। तो इस तरह से 17% जो भी वैल्यू बनती है वो डीए में आ जाएगा। एच आर ए क्वेश्चन में गिवन है two hundred, two thousand seven hundred twenty fixed है सपोज। क्वेश्चन में एक बार देख लेते हैं, क्वेश्चन में था 2020, तो इसे ठीक कर लेते हैं, 2020 है सपोज। पीएफ basic pay का 10% यानी बीपी मल्टीप्लाई टेन अपॉन हंड्रेड। तो तीनों अलाउंसेज या, अ, जो डिडक्शन है वो कैलकुलेट हो गई। अब ग्रॉस पे का फॉर्मूला क्वेश्चन में गिवन था, basic pay plus DA plus HRA. ये होती है किसी भी एम्प्लॉय की ग्रॉस सैलरी, तो वो आ जाएगी जीपी में, और जीपी में से पीएफ माइनस कर देंगे तो आ जाएगी नेट सैलरी यानी नेट पे। तो इसके बाद हमने इन पांचों वेरिएबल्स को देखिए यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया है। डिस्प्ले करने के लिए हमने यहाँ फॉर्मेट स्ट्रिंग तैयार की है, उसमें मैंने एस्केप सिक्वेंसेस भी यूज़ किए हैं और थोड़ा स्पेसेस वगैरह लेकर मैंने इस तरह से इसे डिज़ाइन किया है कि एक ही लाइन में ये सब आ जाएँ। तो चलिए इसे रन करते हैं, कंट्रोल एफ नाइन। यहाँ पर सपोज करो मैंने, अ, basic pay डाली 50,000, तो 50,000 का 17% डी एन एस अलाउंस आ रहा है 8,500, हाउस रेंट अलाउंस 2020 फिक्स्ड था, ग्रोस पे आ गई 60,520, यानी 50,000 प्लस 8,500 प्लस 2020, ये टोटल सैलरी आ गई जिसे बोलते हैं gross pay. Provident fund 50,000 का 10% 5,000 है और नेट पे हो गई 60,520 माइनस 5,000, तो ये आ गया 55,520। तो इस तरह से पांचों वेरिएबल्स हमने स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दिए हैं। ये था आज का प्रोग्राम। आई होप आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे, अ, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। उस डाउट को मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर लूँगा और उसका सोल्यूशन देने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you.